हेलो दोस्तों मैं सवरों बलीक आप सभी का टोपी की स्टड़ी में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज रीजनिंग के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं रीजनिंग के कुछ और एक्सपेक्टिड कोशन जो की रेलवे गुरूप डी के लिए बहुत इंपोटेंट रहने वाले हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा जो दोस्त अब तक चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो नीचे रेड का लगा बटन दबा करके खुद भी जुड़िये अपने सभी दोस्तों को बतेगा बेल आइकन कौन रखेगा बेल आइकन ओन रहेगी तो आ पर सोरम मलिक सर्च करके आप मुझे फोलो कर सकते हैं और उनसे भी वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को प्लीज वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा अगर समझ में है तो लाइक और शेर जुरू करिएगा दिखे कथन और तर्क कथन और निसकर से आपके बहुत सारे कोशन पूछे जाने हैं तो आज की वीडियो में भी हम तीन से चार कोशन देखने वाले कथन और निसकर से तो यह बहुत इंपोटेंट चैप्टर आपके एक्जाम में बहुत सारे कोशन पूछे जाने हैं ठीक है और मिक्स कोशन आज की जो वीडियो मिक्स कोशन की है तो पूरी वीडियो को देखेगा बहुत टाइप की कोशन आपको इसमें मिलने वाले ठीक है चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहला कोशन है कथन क्या भारत में नए विश्विद्याल्य इस्थापित किये जाने चाहिए एक कोशन यहां पर कोशन से रिलेट करके देखू इस कथन से रिलेट करके देखू क्योंकि एक यह कोशन ही तो है ठीक है तो इससे इसका कोई लेना देना नहीं है ठीक है यहां पर आंसर तो मिला है नहीं मिला है ठीक है फिर इसके बाद में जो स्टेटमेंट दी गई है अभी भी हमने क्थन को पड़े तो कथन में एक कोशन नजर आ रहा है कि क्या भारत में ने विश्विडाले स्थापित किये जाने चाहिए तो यहां पे किसी भी चीज का किसी भी साक्षार्त अदर और और रोजगार का कोई लेना देना नहीं है और कोई बात नहीं की गई है पसे एक question पूछा गया है तो यह इस कथन से कोई सा भी relate नहीं करते हैं और कोई सा भी इसमें से आपका right नहीं होगा तो दोनों को हम discard कर देंगे ठीक है तो आश्चा करते हूं कि आपको यह समझ में आया होगा ठीक है next question देख लेते हैं, next आपका question है, कथन, क्या भारत में रक्षा पर जरूरत से ज़्यादा खर्च किया जाना तर्किक रूप से सही है, तो ये भी एक question पूछा जा रहा है, और इसमें तर्किया है, हम देख लेते हैं, हाँ, देश की सुरक्षा पहली आवश्यक्ता होनी चाहिए, तो बिल्कुल सही बात है, देश की सुरक्षा पहली आवश्यक्ता होनी चाहिए, ठीक है, दूसरा देख है, नहीं, सांती के समय ध कास पर खर्च किया जाना चाहिए, तो बिल्कुल ये भी सही है, बट अगर हम यहाँ पे अपनी इंडियन आर्मी के बारे में, और अपनी भारत की रक्षा के बजट के बारे में, हम देखें, आपे बात करके देखें, तो हम अपना जो है, जितनी requirement है, उससे कहीं गुना ज को देखते हैं, ठीक है, और हम नहीं हर एक कंट्री ऐसा सोच के चलती है, कि कभी लड़ाई हो जाए, इननी केस कभी होने नीचे है, किसी भी दो कंट्री के बीच में लड़ाई होती है, तो उस टाइम पे वो सब कुछ खर्च नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो धीरे-धीरे से अपना जितना खर्च होना चीए, उससे एकस्ता ही खर्च करके चलते हैं, तो हमारा पहले वाला राइट हो जाएगा, दूसरे वाला राइट नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि सांती के समय, अगर हम सारा धन विकास पे ही खर्च कर देंगे, और रक्षा पे, जो रक्षा का ब पहले कब होगी, क्योंकि जब हम, जितना जरूरत है, उससे जादा, क्योंकि जरूरत तो अभी एक, आप सोच के देखिए, कि इतनी मिसाइले, और इतना सब कुछ, इतनी बड़ी आर्मी की, इंडिया को कोई जरूरत है, इस टाइम पे, ठीक है, बट ये एक, फ्यूचर को देखते हैं, बनाई जाती है, सब कुछ, इंडियान आर्मी, या फिर किसी भी देश की आर्मी, आसे करता हूँ, कि आप समझे होगे, जो मैं बताना चाहा हूँ, और जितनी भी बात है, बोली है, मैंने एक कोशन को समझाने के रिगार्डिंग बोली है, अधरवाइस कोई भी मत लीदेगा, ठीक है, तो बिल्कुल भी इन चीजों को अधरवाइस नहीं लेना चाहिए, जितनी भी चीजे बताता हूँ, आपके information को, और आपकी जो सोचने की capacity उसको बढ़ाने के लिए मैं बोलता हूँ, ठीक है, तो आसा करता हूँ, कि समझ में आगया होगा, नेक आपको पहले भी बता है, अगर आपको alphabet के numbers नहीं पता है, कि कौन सा alphabet हमारा किस number पे आता है, तो आप उनको याद कर लीजे, अगर याद नहीं होते हैं, तो उनको जल्दी से जल्दी, जितना भी हो सके, मतलब कम से कम 30 seconds में लिखने की कोशिस करे, A, B, C, D लिखने की, तो बाएं आपका कौन सा हो जाएगा, ये वाली साइड हो जाएगी, अगर A, B, C, D में लिखू और O तक लिखू, तो बाएं इसका ये वाला होगा, ठीक है, यानि कि आपका left साइड हो जाएगा, ये राइट साइड हो जाएगा, तो बाएं ये वाला होगा, तो बाएं इ के लेफ्ट बोला है ना बाएं साइड में तो बाएं साइड में काउंट का लीजिए 1,2,3,4 तो फोर्थ आपका के हो जाएगा तो राइट आंसर के हो जाएगा तो आसा करते हूं कि यह कोशन भी आपको समझ में आ गया होगा नेक्स्ट कोशन पे चलते हैं नेक्स्ट आपका कोशन है सब्द एडल्ट्रेशन में दाएं से चोथे अकसर के बाएं पांच वा अकसर क्या होगा अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूं यहां पर कभी भी चाहे अलफबेट में पूछे या फिर कोई वर्ड दे दे उसका प लिजे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो 9 आपका एल हो जाएगा राइट आंसर एल हो जाएगा अगर दोनों साइड में बोला जाए कि दाएं से चोथे अकसर के दाएं पांच वा अकसर तो तब आप माइनस कर देंगे तो माइनस करने के बाद में कितना हो जागा चोथे के पांच सोरी आप पांच वा करना पड़ेगा क्योंकि चोथा पहले हो जागा ना तो दाएं से पांच वा अकसर के बाएं चोथा अकसर तो पहला हो जागा यानि कि आपका एन ही राइट आंसर हो जाएगा यानि कि अगर दाएं दाएं दोनों साइड में बोला जा रहा है दाएं औ और बाएं बोला जारा है तो तब माइनस कर दीजिए, अगर एक साइड में दाएं और दूसरी साइड में बाएं बोला जा रहा है, तो दोनों को प्लस करके और काउंट कर लीजिए, जो सबसे पहले बोला जाएगा, दाएं साइड यानि की राइट साइड होती है, तो यहां को बताता हो जाता हूँ, इनसे आपकी एकदम से कहीं प्रोब्लम सोल हो जाती है, जैसे अभी उपर वाली अलग कोशन ते नीचे अलग कोशन होगे, अलग फिर दूसरे कोशन आएंगे, ठीक है, तो मिक्स को वीडियो ही मैं लेक्या होगा, अब 17 सेप्टमबर तक और उसके मिक्स वीडियो जी आपको मिलते रहेंगे, ठीक है, तो आसे करता हूँ कि समझ में आयोगा, नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं, नेक्स्ट आपका कोशन है, और फटा फट इसका आंसर आप कमेंट बोक्स में करेंगे, क्योंकि ये मैंने बिल्कुल सेप्रेट अभी चैप्टर आपको कम्प्लीट का है, कुशन नंबर 4 है और 4 का राइट आंसर, सभी बच्चे कमेंट बोक्स में करेंगे, औप्शन कौन सा होगा, यहाँ पर आपको मिरर इमेज बतानी है, नीचे दिये गए आकरती का दरपन परतिबिन कैसा बनेगा, यह आपको बताना है, A, B, C, D मे मिरर नीचे रखा है, ठीक है, और राइट और लेफ्ट में बोला है, तो फिर आप मिरर को पहले से रखा हो, मिल जाएगा, तो आपको बस एक चीज सोचनी है, कर मिरर यहाँ पर रखा है, मिरर के पास में कौन सी चीज है, मिरर के पास में यह है, ठीक है, यह तो से दूर हो चुका है और question के हिसाब से भी answer हो चुका है बट एक बर दूसरे भी check के लिए क्या पता किसी दूसरे में भी ऐसा डबा रखाओ मिल जाए तो यहाँ पर इसमें नहीं है इसको अटा देंगे यह उपर हो गया इसको भी अटा देंगे यह दोनों ही कोई भी बच्चा 25 मार्ग से लेके आ सकते हैं बहुत से बच्चे देखना 30 में से 30 भी लेके आ सकते हैं बहुत ही आसाना आने वाले जितनी मैंने वीडियो अप्लोड किया अगर आपने वो सारी वीडियो देख ली एक भी नहीं चोड़ी तो आप डेफिनेटली अच्छा स्कोर करके आएंगे ठीक है चलिए नेक्स कोशन पर चलते है नेक्स आपका कोशन है राजीव को याद है कि उसके भाई मानविंदर की जनमतिती 20 के पश्चात लेकिन 28 अगस्त के पूर पढ़ती है यानि कि 20 के तो बाद है 28 से पहले पहले है ठीक है रीता को याद है कि मानविंदर की जनमतिती 22 के पूर यानि कि 22 से तो पहले पहले है बट 12 अगस्त के पश्चात है यानि कि 12 अगस्त के बाद बाद है तो पढ़ती है बताएं कि मानविंदर की जनमतिती क्या है होना चाहिए और 20 से बड़ा-बड़ा मतलब 20 से तो बड़ा ही बड़ा है उसको पता है ठीक है किसको पता है यह पता है आपका जो इसका भाई है राजीव को ठीक है तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले 20 के पश्चात है यानि कि आपको 20 21 22 23 24 25 27 26 यानि कि आपने ल 14 15 16 17 18 19 20 21 आप मुझे यह बताइए उपर और नीचे आपको साथ अच्छे समझ में ना रहो बट आप सोच के देखे 20 से 28 तक लिखे 12 से 22 तक लिखे इन दोनों के बीच में ऐसा कौन सा नंबर है जो इसके जो इसका भाई है मैं नाम बूल गया राजीव राजीव ने जो सो 12 से 22 तक तो आप एक ऐसा नंबर देखे जो इसमें भी लाई करता हो 20 से 28 तक भी और 12 से 22 तक भी वो नंबर है 21 तो 21 ही इसकी एज हो जाएगी और 21 अगस्त राइट आंतर हो जाएगा देखे एक बार रिपीट कर देता हूं क्योंकि ऐसा कोशन आ सकता है आप जब भी दो आ 28 तक लिखे पूरा ठीक है 20 के पश्चात यानि कि 20 के बाद बाद का होगा 28 से पहले पहले होगा तो 28 तक आपने लिख लिया फिर आपने यहां पर बोला रीता को याद है कि मानवेंदर की जनमती थी 22 के पूर यानि कि 22 से तो चोटा चोटा है चोटा ही है बट 12 अगस्त से 12 से बाद का बाद का है तो 12 से 22 तक आप फिर लिख लेना है तो 12 से 22 अगस्त लिखेंगे 20 से 28 लिखेंगे इन दोनों के बीच में ऐसा कौन सा common number है जो इसमें भी आरा हो और इसमें भी आरा हो सिर्फ एक ही number आएगा वो 21 है और इस से दूसरा number कोई नहीं आएगा अगर आत पंक्ति में कितने लोग है, तो आप सोचके, खुद ही, सोच सकते हैं कि रमन से इसका 15 इस्थान है, रमन हिह पे बैठा होगा, पंदरवा है सुरु से और अंतिम से उसका ग्यारवा है, तो अभी भी रमन हिहें पे बैठा होगा और यहां पे 1 वा है, तो दोनों को प्लस करके आपका क्या हो जाएगा 26 और माइनस 1 कर देंगे तो आपका 25 राइट आंसर आ जाएगा तो आसे करते हमें ये भी कोशन आपको समझ में आ गया होगा ठीक है चलिए नेक्स कोशन पर चलते हैं अब आप चले तो प्लस 1 चल रहा है निकि A से B, B से C और C से आप चले D ठीक है तो और नेक्स क्या आजएगा आपका नेक्स वरड आजाएगा आपका D से आगे E आजाएगा तो एक तो पहला आपका किलियर होगा फिर यहाँ पर हम बात करें N से O O से P P से Q और Q से next के आएगा R तो आपका E और R आजाएगा right answer ठीक है तो यहाँ पे plus 1 चल रहा था सभी में तो इधर से नीचे से आपने इनको plus करके 1 एक बढ़ा दिया और उपर से इनको plus करके एक बढ़ा दिया तो E R is the right answer तो आसा करता हूँ यह question भी आपको समझ में आगया हुआ और दोस्तो एक चीज मैं आपको बताना भूली का शुरू में एक test series मैं आपके लेका हूँ ठीक है जिसके prize मैं आपको prize इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि वो मेरी खुद की test series नहीं है तो उसमें सारे होंगे ठीक है उसमें reasoning भी होगी आपकी science भी होगी current affair भी होगी math भी होगी सब कुछ होगा और वो केवल 120 rupees में ठीक है तो केवल 120 rupees में आपको 30 test मिलेंगे अगर आपने वो 30 test लगा ले तो आपका definitely बहुत अच्छा score बन जाएगा अगर confidence आप में आ गया तो समझे आपका selection कोई नहीं रोक सकता है ठीक है क्योंकि कहीं बार क्या होता हम question कर लेते हैं सब कुछ कर लेते हैं पर जिस time exam में बैठते हैं उस time पे confidence की कमी होने की वाई से बहुत सारे question हम गलत कर देते हैं तो एक जो यह तिरकुन सोरी आपका बना होता है नीचे कोने में आपका एक छोटा सा तिरबुजगा निसान इस पे आपको क्लिक कर रहा है सबसे पहला link मिल जाएगा वहाँ पे आपको इस पे क्लिक कर रहा है हाँ एक चीज का ज्यान रखेगा वो है 149 का जो test है 149 का उसमें 20% का discount सिर्फ topic study के student को मिल रहा है क्योंकि मैंने आपके लिए थोड़ा वो किया है कि हमारे बच्चों को थोड़ा discount दीजिए otherwise मैं share ही नहीं करूंगा तो इसलिए मैंने यहाँ पे share किया है क्योंकि उन्होंने आपके लिए 20% का discount दिया discount कैसे मिलेगा आपको एक code भरना है discount के लिए note कर लीजेगा Saurab S-A-U-R-A-B-H ठीक है S-P-L इसको note कर लीजेगा यह आपका code है इसको सभी एक बर screenshot ले लीजे Saurab मेरे नाम की spelling S-A-U-R-A-B-H S-P-L S-P-L यह आपका code है इसको भरेंगे तो आपको 20% का discount मिल जाएगा कुछ नहीं करना है link पे click करना है जो नीचे comment box में मिल जाएगा description box में भी link पे click करना है अपना test खरीद लेना और देना start करना है कुछ भी नहीं करना दो step में आपका test start और 20% की चूट तो आसा करता हूँ कि आपको समझ में आगे होगा कोई भी doubt है तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं मैं वहापे भी आपको reply कर लूँगा अगर telegram join कर सकते हैं तो वहापे तो बहुत अच्छी बात रहेगी वहाँ तो हम बातचीत करते ही रहते हैं अगर आपको कोई doubt होता है तो चलिए मैंना भी बता दिया आगे next question पर चलते है next आपका question है यह person आकरती दे रखे उत्तरा करती है आपके यह 4 हैं आपको इन 4 आकरतियों में से देख करके यहाँ पर कौन सा आएगा इसको कौन सा complete करेगा इस आगरती को तो बहुत सिंपल है सभी की direction देख लीजिए क्या direction है सिर्फ एक ऐसी direction आपको लग रहे है कि यहाँ पर हम रखेंगे तो यह बिल्कुल इसको complete कर देगी ठीक है तो आप इसको देख सकते हैं आपे रखके और यही आपका right answer हो जाएगा इसको देखेंगे तो नीचे की side है ठीक है इसको देखेंगे यह भी नीचे की side को है और इसको देखेंगे तो यह उपर की side में कोने में दूसरी direction हो गई तो direction यह सही है ठीक है और फिर पहली जब direction ही गलत है तो आप और दूसरी चीज़ देखने की ज़रुरत ही नहीं है तो आशा करता हूँ कि यह question आपको समझ में आगया होगा आपने इसका सभीनी right answer कर भी दिया होगा next question पर चलते हैं next question देखें दोस्तो इस type के question भी आपको देखने को मिल सकते हैं और और आफ लागर है तो बताएं कि पेड़ की पती का रंग क्या होगा तो आप सभी को पता है पेड़ की पत्ति का रंग क्या होता है हरा होता है तो हरे को यहाँ पर क्या बोलगा बस देख लीजे हरे का अर्थ काला है तो आनजर आपका काला हो जाएगा यानि कि D तो इस टाइप के भी कोशन आते हैं तो आप आसा करता हूँ कि आप सभी करके आएंगे इनको ठीक है चलिए next question पर चलते हैं next आपका question है direction से तो इसको भी देख लेते हैं अच्छा question है इसी में आपके दो question पूछे गए हैं इस question में तो आप भी try करेगा और मैं भी आपको साथ साथ में बताता हूँ चलूँगा एधि आप एक स्थान से उत्तर की और दोड़ना शुरू करें और 4 km दोड़ने के बाद अपनी बाई और मुड़े और 5 km दोड़े तो हम सुरू से ही देखते हैं बिल्कुल एक एक लाइन पढ़ते जाएंगा और करते जाएंगा सबसे पहले उत्तर की और दोड़ना शुरू किया और 4 km दोड़े ठीक है तो आपने एक लाइन के खैस दी उत्तर की तरफ को इस डायकशन में करके हैं तो तो आपका ये देखिए एक चीज मैं आपको हर बार बताता है जितनी बार भी मैंने आपको डायकशन वाले कोशन करा हैं कि जो आपकी जो फेस होगा उत्तर की डायकशन में मुव करेंगे तो आपका जो right होगा वो उसका right होगा और जो आपका left होगा वो उसका left होगा जिसको यहाँ पर question में बोला जाता है और जो अगर नीचे को मूह होगा ठीक यानि कि इधर को मूह चलेगा द Kenneth की तरफ को तो आपका सब कुछ उल्टा हो जाता है ठीक है न यानि कि आपका राइट उसका लेफ्ट और उसका राइट उसका लेफ्ट आपका राइट इस तरीके से हो जाता है तो यहाँ पर बाइं मुड़ जाते हैं और पांच किलोमेटर फिल चल देते हैं ठीक है ना बार और आप एक बर 6 km दोड़ेंगे ठीक है तो यहां पर आपने बाई और मुड़े तो यहां पर बाई और मुड़ने के बाद 6 km दोड़ने के बाद एक बार फिर बाई और मुड़कर एक किलोमेटर चले ठीक है तो अभी यह कितना हो गया यहां से यहां तक एक हो गया और वो आप यहाँ पे रुख चुका है, कोशन पढ़ लेते हैं, क्या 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 कोशन, पूछे गए हैं इस कोशन में, पहला कोशन तो यही है, आप उस इस्थान से कितनी, कितने कीमी दूर हैं, जहां से अपने दोड़ना शुरू किया था, तो सबसे पहला कोशन आपका यही है, तो इसमें हम बोल सकते हैं, कि हमने दोड़ना यहां से सुरू किया था, ठीक है, यह वाली डिस्टेंस कितनी है, पांच है, तो यह कितनी हो जाएगी, क्यूंकि नीचे वाली पूरी की पूरी 6 है, यहां से यहां तक कितनी है 6 है, और यहां से यहां तक यह 5 है, तो यह कितनी बच की एक, तो एक किलोमेटर की दूरी पर हम इस टाइम पर खड़े हैं, ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जगा, ए is the right answer, नेक्स देख लेते हैं, दोड समाप्त करते समय आप किस दिसा में जा रहे होंगे तो दोड समाप्त करते समय आप फिर से उत्तर दिसा में ही जा रहे होंगे तो आपका right answer हो जाएगा उत्तर ठीक है तो इसी direction में जा रहे है तो ये उत्तर हो जाएगा ऐसा करते हूं कि यह question आपको समझ में आओगा direction का question बहुत ही आसान होता है बस जहान रखेगा एक एक लाइन पढ़ते जाएए left, right, दाएं, बाएं, जितना बोला जाए सिर्फ उतना करते जाएए answer कभी गलत आए नहीं सकता है बहुत आसान होते हैं और आपके exam में जो आएंगे वो ज़्यादा hard नहीं आएंगे, ठीक है चलिए, next question पर चलते है next आपका question है सभी बच्चे ice cream पसंद करते हैं और कुछ बच्चे chocolate पसंद करते हैं तो कथन से हमें क्या पता चला है कि सभी जो बच्चे है, देखे कथन के according चलना है एक तो मैं आपको हर बार ये चीज़ बताई रहा हूँ सभी बच्चे ice cream पसंद करते हैं तो आप ये नहीं बोल सकते कि कुछ बच्चे ice cream पसंद नहीं करते हैं इसका मतलब है कि सब बच्चे, जितने भी बच्चे होते हैं वो ice cream पसंद करते हैं और कुछ बच्चे chocolate पसंद करते हैं तो अब पूर अनुमान देखते हैं आपे क्या लगाए गए हैं जो बच्चे chocolate पसंद करते हैं वे ice cream भी पसंद करते हैं इसको हम बिल्कुल right लगाएंगे, इसके पीछे region यह है, जो बच्चे चोकलेट पसंद करते हैं, तो जो बच्चे चोकलेट पसंद करते हैं, वे ice cream पसंद करते होंगे, क्योंकि ice cream तो सभी बच्चे पसंद करते हैं, ठीक है न, तो पहले वाला right हो जागा, जो सकते हैं कि pinky चोकलेट पसंद ना करें, क्योंकि कुछ बच्चे चोकलेट पसंद करते हैं, तो pinky उन में से ना हो, ठीक है कुछ में से, तो ये वाला भी आप right करेंगे, तो दोनों right हो जाएंगे, pinky चोकलेट पसंद नहीं करती, परन्तु आइस्क्रीम पसंद करती है, तो दोनों right हो जाएंगे, तो आसा करता हूँ कि आपको एक कोशन भी समझ में आगे होगा, next एक कोशन और देख लेते हैं, देखे, next कोशन पढ़ते हैं, कथन यहाँ पर देखा, सिफाई अपने देश की सेवा करते हैं, ठीक है, इसका मतलब है कि जो देश की सेवा करते हैं, वो कौन होते हैं, वो सिफाई होते हैं, सिफाई अपने देश की सेवा करते हैं, चात्र सिफाई नहीं है, तो निसकर्स में क्या दिया गया है, चात्र अपने देश की सेवा नहीं करते हैं तो कथन के according हम इसको right लगाएंगे चात्र अपने देश की सेवा नहीं करते हैं क्योंकि चात्र सिपाई नहीं है क्योंकि देश की सेवा कौन करता है सिपाई करता है सिपाई अपने देश की सेवा करते हैं तो यहां पर बताया गया कि सिपाई अपने देश की सेवा करते हैं, छात्र नहीं, ठीक है, और यहां पर बोला छात्र सिपाई नहीं है, इसका मतलब है कि छात्र सिपाई नहीं, तो इसका मतलब वो देश की सेवा भी नहीं करते हैं, कथन के अगोर्डिंग जाना है, रियल ल रखिए कथन को सोचिए यहां पर बोल गया कि सिफाई अपने देश की सेवा करते हैं इसका मतलब है कि सिफाई ही देश की सेवा करते हैं और चात्र सिफाई नहीं है अगर चात्र सिफाई नहीं है तो इसका मतलब चात्र देश की सेवा नहीं करते हैं दूसरा बोल गया कुछ चात्र अपने देश की सेवा करते हैं तो कुछ चात्र भी अपने देश की सेवा नहीं करते क्योंकि वो सिफाई नहीं है तो ये वाला आप कर रोंग हो जाएगा ये वाला राइट हो जाएगा आसा करता हूँ कि आपको समझ में आगे होगा केवल ए इसकर्स निकलता है ठीक है तो आज की वीडियो में था इतना ही और वीडियो आपको आशा करता हूँ कि पसंद आई होगी और अगर आपने test series खरीदनी है तो नीचे comment box में भी link है और नीचे description box में भी link है और आप मुझे instagram पे follow कर लीजे या फिर facebook पे कर लीजे जहाँ पे भी कर लीजे और आप मुझे वहाँ पे message करके पूछ सकते है कोई भी आपका doubt है तो ठीक है और मैं नीचे comment box में number भी दे दूँगा whatsapp number उस पे भी आप पूछ सकते है ठीक है चलिए फिर मिलते है next video में वीडियों को देखने बहुत बहुत धने वाद आपका दिन सुबो